CBSC बार्वी वोड की परिक्षा रद की गई, तैमानक या नुसार रिज़र्ट घुशित होंगे, इंटर्नल एसेस्मेंट पर रिज़र्ट तै होंगे, धर्मेंद प्रधान की अंधरिय मंत्री की तरफ से ये बयान सामने आया, बीते दिन PM की बैठक में शामें धर्मेंद प् प्यान, PM की बैठक की बाद 12 की परिक्षा रद कर दी गई है, ICC बोड की भी 12 की परिक्षा रद की गई है, PM ने अधिकारियों को रिज़र्ट तैयार करने को कहा है, 12 के चात्रों को परिक्षा का भी विकल्प देगा CBSC, लेकिन उसके लिए इंतिजार करना होगा, जब तक हालात नहीं सुधेंगे, तब तक वो विकल्प चात्र इस्तिमाल नहीं कर पाएंगे। के बाद, अब CISCE की परिक्षाएं भी हुई रद। क्यूश गोयल, धर्मेदि प्रधान, राजनात सिंग और प्रिकाश जावडेकर भी शामिल हुए। हाला के शिक्षा मंतरी रमेश पोक रेयाल निशंक अस्पताल में भरती होने की वज़े से बैटक में नहीं थे। बैटके बाद प्रधान मंतरी ने ट्वेट करके ये जानकारे दे। ट्वेट में प्रधान मंतरी ने लिखा कि भारत सरकार ने CBSE बोर्ट की बारवी की परिक्षा रद करने का फैसला किया है। व्यापक विचार विमर्ष के बाद हमने एक नुरने लिया है जो चात्रों के रिकूल है जो हमारे युवाओं के स्वास्त के साथ साथ भविश की रक्षा करता है। केंद्री मंतरी धरवेंद्र प्रधान के मताविक इंटर्नल असेस्मेंट पर रिजल्ट तैह होंगे। देश की भविशक की स्वास्तों को सुरखिद करने के लिए कोई जोखिन ना उठाते हुए बारवी की परिक्षा को रद किया है। इंटर्नल असेस्मेंट की आधार पे ग्यारवी और बारवी दो जो पिछले दिनों में इंटर्नल एक्जामिनिशन हुए हैं। उसकी असेस्मेंट की आधार पे उनकी नतीजह आएगी। जानकार भी मानते हैं कि दसवी की परिशा की तरह ही बारवी की परिशा का परणाम घुशित किया जाएगा और वो प्रेडिक्टिव स्कोस पे ही उनका रिजल्ट बरना चाहिए दिली के मुख मंतरी अरविंद केजरिवाल ने भी परिशा रद करने की मांग की थी दिली के उप मुख मंतरी मनीश ससोधिया ने फैसले का स्वागत किया है कोई भी पैरेंट नहीं चाहता था कि उसके बच्चे को उसकी जान पर खेल के परिक्षा दिलवाई जाए बहुत अच्छी बात है कि पैरेंट्स के हित में है प्रीचर्स के हित में है बच्चों के हित में है देश के डेड़ करूर बच्चों के हित में फैसला है इसका हम स्वागत करते हैं और इसके लिए देश भर के बच्चों को भी मैं कहना चाहूंगा कि अब आपकी बारवी की जो क्लास थी वो लगातार जो खिस्ती चली जा रही थी उसका एक तर्मेंड उसको एक जो लॉजिक प्रद करने को सही बताया है इस इत्रूपे जातों के हित में लिया गया यह प्रधान मंत्री का की चिंता है और यह जो निर्ले है उन्होंने काफी सोच विचार करके और पूरे देश के परिपेक्ष में लिया है हर्याणा के शिक्षा मंत्री ने फैसले के अनरूप आगे तैयारी की बात की वही शिक्षा जगत से जोड़े आलाग अलक सजधानों के लोगों ने भी इस फैसले का स्वागत किया है आज स्वागत करते हैं CBSC के और मानो संसाधन विकास विभाग के आज के इस फैसले से हजारों लाखों करोडों चात्रों ने रहत की सांस ली है और इस निरने के बाद अभी भावा को और बच्चे अगले कली क्लास में जब जाएंगे बच्चे तो और तिवरता के साथ अपनी पढ़ाई में मल लगाएंगे चात्रों की सरकार के फैसले पर मिली जूली पृतिक्रिया देखने को बिली है ठीक भी हुआ है गलत भी हुआ है एक्चली हमारा मलब इतना सारा प्रेपरेशन किया वो भी वेस्ट गया है बट एक सेफटी के में जब से देखा जाए तो ये हमारे लिए ठीक भी है हमारी तो मैनत पानी फिर के ना हमारी मैनत पे जो हमने मैनत की तो वो तो फिर सारी वेश्ट हो गई मेरे हिसाब से एक्जाम कैंसल हो गई यह बहुत अच्छी बात है क्योंकि हमारी हेल्थ सबसे फर्स प्रायोर्टी पे आती है पिशले साल की तरह अगर कुछ चात्र परिक्षा देने की एक्छा रखते ही तो इस्तितिया नुकूल होने पर CBSE उन्हें ऐसा विकल देगा CBSE और CISC की परिक्षा नो रद हो चुकी है उम्मीत की जा रही है क्यों केंदरी बॉर्डों के इस फैसले के बाद राजज बॉर्ड वी बारवी की परिक्षा रद कर सकते ही अधिकाज राज पहले ही रद कर चुकी है बिरो रपोर्ट जी वीडिया रद की जा चुकी है